दोस्तों, आज तक आपने नागिन की कहानी केवल फिल्मों में देखी होगी और सुनी होगी, लेकिन क्या हुआ जब bageshwar dham में लगा हुआ था दिव्या दरबार और पहुंच गई इच्छाधारी नागिन। दोस्तों, आप सभी जानते हो कि अभी गुरुजी तीन दिन से धाम पर ही रुके हुए हैं और गुरुजी ने कहा है कि जब भी हम धाम पर रहेंगे तीन घंटे का दिव्य दरबार प्रतिदिन लगाएंगे। दोस्तों, कल की ही बात है, bageshwar dham में दिव्या दरबार लगा हुआ था और कई हजारों की संख्याएं भीड़ उपस्थित थीं। एक लड़की के सिर पर नागिन और वहीं पर है अपने कारनामे दिखने लगी। यह देखकर दरबार में बैठे हुए बहुत से लोगों ने तो उसका मजाक उड़ाया, पर वह नागिन शांत नहीं हुई। जब गुरुजी की दृष्टि उसे पर पहुंची, क्या क्या बवाल हो रहा है, तो गुरुजी ने उसे अपने पास बुलाया और गुरुजी समझ गए कि इसके ऊपर नाग विद्या की गई है और सभी लोगों से कहा, क्या कोई मजाक का विषय नहीं है, और सभी लोगों को चेतावनी दी कि bageshwar dham में कभी किसी का मजाक मत बनाना, वरना तुम्हें इसकी बड़ी कीमत चुकाने को पड़ सकती है, फिर हमसे मत कहना। गुरुजी ने अपने वाईफाई सेट किया और उसके ऊपर मित्रों से प्रभाव डाला। तब उसे नागिन ने उसे लड़की के चेहरे से अपना चेहरा दिखाए और गुरुजी ने पूछा, तुम इसके सिर पर क्यों आई हो? इसका शरीर छोड़ दो। तब उसे नागिन ने जवाब दिया कि इसने मेरी हत्या की थी और यह खेत पर काम करते हुए फावड़े से इसने मुझे मार डाला था, मैं इसको नहीं छोड़ूंगी, मैं इसे भी मार डालूंगी। तब गुरुजी ने कहा, अब यह bageshwar dham लिए और बालाजी के यहां किसी के साथ अत्याचार नहीं हो सकता। गुरुजी ने उसे लड़की के ऊपर से नाग विद्या हटाई और उस नागिन को पहाड़ में गढ़वा दिया। तब सभी लोगों ने सन्यासी बाबा के नारे लगाए और जय जयकार करने लगे। दोस्तों, bageshwar dham में साक्षात हनुमान जी विराजमान है। इस वीडियो को तीन लोगों तक जरूर भेजें और bageshwar dham का थोड़ा प्रचार करके पुण्य प्राप्त करें। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें। यह जानकारी हमें social media से प्राप्त हुई है। Kailash Ke blog channel इसमें कोई पुष्टि नहीं करता। धन्यवाद।